अस्सलाम वालेकुम एस्पायरेंट्स। एस्पायरेंट्स, हमारा आज का लेक्चर है role of oxygen demanding waste in water pollution, its implications and prevention. ये हमारे CSS के 2023 के General Science Ability के पेपर में अपीयर हो चुका है क्वेश्चन। वैसे तो ये क्वेश्चन जो है न्यू नहीं है, ये काफ़ी फॉर्म्स में पहले भी पूछा गया है। जैसे हम यूट्रोफिकेशन का कॉन्सेप्ट हर एक तकरीबन एनवायरमेंटल के कॉन्सेप्ट में पढ़ते रहते हैं, ख़ास करके जब एग्रीकल्चर की बात आती है या जो है हमारे वाटर पॉल्यूशन या और पॉल्यूशन की बात आती है तो हम यूट्रोफिकेशन का कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। उन्हीं की जो है रीअरेंजिंग अरेंजिंग ऑफ वर्ड है। तो आज देखते हैं हम ये टॉपिक क्या है। अच्छा, oxygen-demanding waste organic matter का दूसरा नाम है। ऑर्गेनिक मैटर हमारा कौन सा होता है? ऑर्गेनिक मैटर होता है हमारे पास जितने भी एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स हैं, जितना भी हमारा किचन वेस्ट है, ये सारे हमारे पास ऑर्गेनिक मैटर है। जब ऑर्गेनिक मैटर को हम फेंक देते हैं तो वो डिकम्पोज होता है। डिकम्पोज कौन करता है उसे? बैक्टीरिया करता है। बैक्टीरिया को ऑक्सीजन चाहिए होती है, बैक्टीरिया ऑक्सीजन यूज़ करके डिकम्पोज करता है उस ऑर्गेनिक मैटर को। तो अगर हम ऑर्गेनिक मैटर पानी में फेंक देते हैं तो पानी में जितना भी डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन होता है उससे बैक्टीरिया अपनी ऑक्सीजन की जो है ज़रूरत पूरी करके उसको डिकम्पोज करता है। अब इससे होता क्या है कि जब ऑर्गेनिक मैटर हमारा ज़्यादा पानी में होता है तो वहाँ की एक्वेटिक लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है, क्योंकि ऑक्सीजन सारा जितना भी पानी का होता है वो तो बैक्टीरिया यूज़ कर लेता है डिकम्पोज करने के लिए। तो जितना बाकी जो ऑक्सीजन है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है और वहाँ पे फ़िश वगैरह या इनवर्टिब्रेट्स या अलजी या दूसरे एग्रीकल्चर जो है हमारा अंदर वाटर के अंदर वो सर्वाइव नहीं कर पाता। तो ये हमारा वाटर रिलेटेड प्रॉब्लम पेश आता है हमें। अच्छा, अब हम देखते हैं कि एग्जाम्पल क्या है oxygen-demanding waste के। तो सबसे पहले एग्जाम्पल है हमारे पास ह्यूमन वेस्ट, फिर है एनिमल वेस्ट, खाल वगैरह एनिमल की हो गई, या जितने भी अब कुर्बानी के टाइम पे आप जितनी भी चीज़ें हैं अगर इनमें कोई भी पानी में या जो है नाले वगैरह में गिर जाती हैं तो वहाँ पे डिकम्पोज करने के लिए ऑक्सीजन की किल्लत पैदा हो जाएगी। एग्रीकल्चर का रन ऑफ कर लें, फूड प्रोसेसिंग वेस्ट कर लें, आपका पेपर और पल्प इंडस्ट्री का वेस्ट होता है, इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स होते हैं कुछ, और लैंडफिल जो है वो आपका होता है। लैंडफिल भी अगर उसका भी ज़रा जो है आपके पानी में गिर जाए तो सेम प्रोसीजर होता है। अच्छा, ये आपके पास आते कहाँ से हैं oxygen-demanding waste, यानी ऑर्गेनिक वेस्ट कहाँ से आता है? सबसे पहले डोमेस्टिक सीवेज से आता है। आपका जितना भी किचन का वेस्ट होता है, सब्जियों का हो गया, फ्रूट्स का हो गया, अगर वो किसी तरह पानी में चला जाए तो वो भी इसी तरह पानी में ऑक्सीजन की कमी प्रोड्यूस करता है। इसी तरह इंडस्ट्री से आता है, इसी तरह एग्रीकल्चर का जितना भी है, लाइव स्टॉक का है, आपका लैंड डेवलपमेंट कंस्ट्रक्शन का है, इम्प्रॉपर वेस्ट डिस्पोजल का है, और बोटिंग वगैरह की एक्टिविटीज़ में लोग जो है वो खुद से खा पी के चीज़ें फेंक देते हैं पानी के अंदर।
वो हो गया, और municipal storm water run off. अच्छा, स्टॉर्म वाटर रन ऑफ किसे कहते हैं? जब हमारा जो है बारिश में पानी आता है या स्टॉर्म्स में पानी आता है तो क्या होता है कि वो पहले सबसे पहले छतों में गिरता है या ऊंची जगहों पे गिरता है, पेड़ों पे या जो है हमारी जितने ऊपर चीज़ें हैं, तो उनमें क्या होता है जो गंदगी ऊपर होती है वो पानी के साथ फ्लो होके नीचे आ जाती है, या चीज़ें ऊपर पड़ी होती हैं वो पानी के साथ बह के नीचे आ जाती हैं। तो जितना भी ये रन ऑफ प्रोड्यूस होता है वो सारा जो है आपके नदी नालियों में मिल जाता है और आगे जाके यही oxygen-demanding waste बन जाता है। अच्छा, अब इससे इम्पैक्ट क्या पड़ता है? सबसे पहले ऑक्सीजन डिप्लीशन होती है, ऑक्सीजन की कमी प्रोड्यूस हो जाती है, तो फिश वगैरह जो है उनको स्ट्रेस, सफोकेशन और जो है डेथ का शिकार होना पड़ता है। नंबर दूसरी चीज़ है फिश किल्स होते हैं। जब आप ज़्यादा अमाउंट में ऑर्गेनिक फूड वगैरह वेस्ट करते हैं, पानी में डालते हैं, तो उससे जो है फ़िश को ख़तरा होता है मरने का। नंबर तीसरा इम्पैक्ट है हमारे पास इम्पेयर्ड एक्वेटिक इकोसिस्टम। तो हमारा इकोसिस्टम सारा डिस्टर्ब हो जाता है आ, क्योंकि आपका जो है कभी अलजी को आपको ऑक्सीजन नहीं मिल रहा होता, कभी आपके बैक्टीरिया को नहीं मिल रहा होता, या कभी आपके फ़िश की जो है उनको नहीं मिल रहा होता। तो ये जो है आप, आपका जो एक्वेटिक इकोसिस्टम है वो डिस्टर्ब हो जाता है। देन हमारे पास है अल्टर्ड स्पेशीज़ कंपोजिशन। अच्छा, जितनी भी स्पेशीज़ हैं उनकी कंपोजिशन में एक चेंज नज़र आता है, वो ग्रो करती हैं, इकोलॉजिकली उनमें चेंजेस नज़र आते हैं। सपोज़ करें कि किसी में फिन्स नहीं होंगी तो फिन्स आ जाएंगी, कोई जो है साइज़ में छोटी होती थी मछली तो वो बड़ी हो जाएगी। जितने भी क्रिएचर्स पानी के अंदर हैं वो कहीं ना कहीं अपने अंदर या तो टॉलरेंस प्रोड्यूस करते हैं या रेजिस्टेंस प्रोड्यूस करते हैं। रेजिस्टेंस प्रोड्यूस करने के चक्कर में आ, वो जो है अपनी स्पेशी ही चेंज कर देते हैं। अच्छा, देन है हमारे पास न्यूट्रिएंट इम्बैलेंस। हमारे पास जितने भी नाइट्रोजन और फास्फोरस के न्यूट्रिएंट्स होते हैं पानी के अंदर, अगर नाइट्रोजन और फास्फोरस बढ़ गया तो आपको पता है कि आपकी जितनी भी एग्रीकल्चर की ग्रोथ होती है वो ज़्यादा हो जाती है अगर नाइट्रोजन और फास्फोरस मिल जाता है। तो पानी के अंदर अगर नाइट्रोजन और फास्फोरस लिमिट से ज़्यादा होगा तो आपके जितनी अलजी वगैरह है या पानी के अंदर प्रोड्यूस होने वाले जो बेंथोज हैं या दूसरे प्लांट्स हैं वो ज़्यादा ग्रो होते हैं। अगर वो ज़्यादा ग्रो होंगे तो उनको भी ज़्यादा दिन में ऑक्सीजन चाहिए होगा फोटोसिंथेसिस के लिए, और जो है आपके एक्वेटिक लाइफ के लिए ऑक्सीजन नहीं बचेगी। तो सारा ऑक्सीजन जो है अगर प्लांट्स ले जाएंगे तो एक्वेटिक लाइफ नहीं होगी। तो न्यूट्रिएंट को आपने बैलेंस करना है, इतनी जो है वो प्लांटेशन होनी चाहिए जितनी फिशेस को चाहिए है, और इतनी ऑक्सीजन बाकी रहे कि आपके एक्वेटिक लाइफ डिस्टर्ब ना हो।
देन हमारे पास है वाटर क्वालिटी डिग्रेडेशन। वाटर की क्वालिटी ख़राब होती है जब आपका वेस्ट ज़ाहिर है, अ, पानी के अंदर जाता है तो सारे जो आपके इंडिकेटर्स हैं वो ख़राब हो जाते हैं वाटर के, और, अ, अमोनिया, हाइ-, हाइड्रोजन सल्फाइड और बाकी तमाम चीज़ें भी डिस्टर्ब हो जाती हैं पानी की। चलिए आगे बढ़ते हैं, इकोनॉमिक कंसिक्वेंसेस। अच्छा, अगर पानी में ज़्यादा अमाउंट में सोचें कि अगर पानी, अ, ये ऑर्गेनिक वेस्ट चले गए हैं तो फिशेस जो है मरना शुरू हो जाएंगी, वो भी हमारा इकोनॉमिक नुकसान है। स्विमिंग या बोटिंग वगैरह नहीं होगी, वो भी हमारा नुकसान है। और उसके अलावा अगर हम उसको ट्रीटमेंट करवाते हैं और रेमेडियल मेजर्स लेते हैं तो वो भी हमें महंगा पड़ेगा। तो ओवरऑल इकोनॉमिक कंसिक्वेंसेज होते हैं। देन हमारे पास है आ-, आठवें नंबर पे human health risk. Health risk इसको इस तरह से कि जब अगर स्विमिंग करते हैं तो नुकसान हमें होगा, अगर ड्रिंकिंग करते हैं तो नुकसान होगा, या दूसरी रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ करते हैं तो उससे भी नुकसान होगा। ना हम ये पानी जो है ऑर्गेनिक, अ, अ, जो है एग्रीकल्चर को दे सकते हैं क्योंकि ऑक्सीजन की कमी है या, अ, जो है आपका पॉल्यूटेड वाटर है। तो ओवरऑल जो है ह्यूमन के हेल्थ, हेल्थ रिस्क हैं। अच्छा, अच्छा, अब जो है इसकी प्रिवेंशन किस तरह करनी है वो है, ठीक है। अब वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट, अब जितना भी आपका वाटर है वो आप ट्रीटमेंट उसका कर सकते हैं, उसके जो है अ, अलग से आपके पास एडवांस टेक्नोलॉजीज़ हैं जो आपके सारे क्लीन करके देती हैं, और काफ़ी मशीन्स हैं जो पानी में अंदर जाके आपका वेस्ट, अ, जो है इकट्ठा करके फेंक सकती हैं। देन हमारे पास है सोर्स कंट्रोल एंड रेगुलेशन। तो जहाँ से, अ, प-, अ, ये ऑर्गेनिक सोर्स आ रहा है, हमारे पास oxygen-demanding waste आ रहा है, तो उसी सोर्स को हम कंट्रोल कर लें तो ये आगे, आगे प्रॉब्लम बढ़ेगी नहीं। तो हम घरों वगैरह में भी ना फेंका करें, इंडस्ट्रीज़ में भी कंट्रोल लगाएं, रेगुलेशंस हम प्र-, प्रोड्यूस करें, तो इससे भी प्रिवेंशन होगी। देन हमारे पास इम्प्रूव्ड एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस। जब एग्रीकल्चर में आपके पास, अ, पेस्टिसाइड वगैरह दे रहे होते हैं कीड़ों वगैरह को मारने के लिए, तो वो पेस्टिसाइड, अ, साथ में गुजरने वाले नाले में भी चला जाता है। तो उससे क्या होता है कि अलजी वगैरह ज़्यादा प्रोड्यूस हो जाते हैं, सेम यूट्रोफिकेशन होती है, और उससे, उसके बाद जो है आपके पास ऑक्सीजन की डिप्लीशन हो जाती है पानी में, और सेम सारा प्रोसीजर दोबारा से रिवाइव हो जाता है। तो हम एग्रीकल्चर की प्रैक्टिसेस को अपनी को बेहतर करें। देन हमारे पास है स्टॉर्म वाटर मैनेजमेंट। अच्छा, जब ऊपर से, अ, पा-, बारिश का पानी आ रहा है और बिल्डिंगों से ऊपर से जितना भी कचरा है उसको साथ लेके आ रहा है, तो हम इसकी भी मैनेजमेंट कर सकते हैं कि हम अपना ग्रीन इंफ्रा-, इंफ्रास्ट्रक्चर रखें, गार्डन वगैरह क्लीन रखें, ठीक है, पर-, परमिएबल पेमेंट्स करें और रिटेंशन के लिए पॉन्ड्स बनाएं, और जितने और एडवांस चीज़ें आ रही हैं इनसे बचने के लिए। पाँचवें नंबर पे चीज़ है पब्लिक एजुकेशन एंड अवेयरनेस। इन सारी चीज़ों की हम अवेयरनेस पैदा करें घरों में भी, इंडस्ट्रीज़ में भी, कि लोग जो है वो पानी में अपना, अ, वेस्ट, अ, जो है ना फेंकें, तो इससे भी इम्प्रूवमेंट आएगी। देन हमारे पास है इन्वायरमेंटल मॉनिटरिंग। रेगुलर मॉनिटरिंग होनी चाहिए वाटर क्वालिटी की, पैरामीटर्स की, अ, आप कंटिन्यूसली चेक करते रहें, अ, तो आपको लोकेट करने में ईजी होगा कि ये किस वजह से हुआ है, और डायग्नोसिस से आपको पता चलेगा कि कैसे प्रिवेंट करना है इसको। देन है हमारे पास कोलेबोरेशन एंड पार्टनरशिप।
अच्छा, जितने भी इसके स्टेक होल्डर्स हैं हमारे पास, गवर्नमेंट और दूसरी एजेंसीज, इंडस्ट्रीज़ और कम्युनिटीज़, इन्वायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, इन सबको कोऑपरेशन में चलना चाहिए। नॉलेज वगैरह, रिसोर्सेज वगैरह सारी चीज़ें शेयर करनी चाहिए। इस इसी तरह से कॉम्प्रिहेंसिव ये सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। देन हमारे पास है रिसर्च एंड टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स। आप रिसर्च ज़्यादा से ज़्यादा करें कि इसको इसको किस तरह रोक सकते हैं और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट करें ताकि अगर ये प्रॉब्लम हो भी जाता है तो किस तरह निकालें। जिस तरह जालियाँ वगैरह लगा लगाई जाती हैं यूरोप वगैरह में, तो उनसे ये होता है कि ऑक्सीजन जहाँ पे भी होता है वहाँ से एक जगह इकट्ठा हो जाता है और शाम को आके वहाँ से बंदा कलेक्ट करता है। तो यहाँ पे हमारा टॉपिक आज का पूरा होता है। तो नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।